प्यार इस आथिरवाद के लिए मैं सभी देश वाच्चों का रणी हूँ आज बड़ा मंगल है और इस पावन दिन लगातार तीसरी बार सरकार बननी तय है हम सभी जनता जनारदन के बहुत आभारी है देश वासियों ने भाजबा पर एंडिये पर पूर्ण विश्वास जताया है आज की ये विजय दुनिया के सबसे बड़े लोग तंत्र की जीत है ये भारत के समिधान पर अटूट निष्ठा की जीत है ये विख्षिद भारत के प्रण की जीत है ये सबका साथ सबका विकास इस मंत्र की जीत है ये एक सो चानीस करोड भारतियों की जीत है भाई और बेहनों मैं आज देश के चुनाव आयोग का भी अभिनंदन करूँगा चुनाव आयोग ने दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव इतनी कुसलता के साथ संपन्द कराया करीब सो करोड मतदाता ग्यारा लाग पोलिंग स्टेशन देड़ करोड मतदान कर्मी 55 लाग वोटिंग मशीन है हर करमचारी ने इतनी प्रचंड गर्मी में अपने दाहित्व को बक्खुबी निभाया हमारे सुरक्षा कर्मियों ने अपने कर्तव्य भाव का शानदार परिचय दिया भारत के चुनाव प्रोसेस चुनाव के इस पूरे सिस्टिम और चुनाव प्रक्रिया की क्रेडिबिल पर हर भारतिय को गर्व है इस केल पर चुनाव का इस एफिशंसी के साथ चुनाव का दुनिया में कहीं कोई उदाहरन नहीं है और मैं देशवाचों को कहूंगा मैं इंफ्लियंसर्स को कहूंगा मैं ओपिनियन मेकर्स को कहूंगा कि भारत की लोकतंत्र में ये चुनावी प्रक्रिया की ताकत है एफिशंसी है ये अपने आप में बहुत बड़ा गवरों का विश्य है गवरों का विश्य है भारत की पहचान को चार चान लगाने वाली बात है और ऐसे जो भी लोग है जो दुनिया में अपनी बात पहुचा सकते हैं उन सबसे मैं आगर करूँगा कि भारत के लोगतंत्र के इस सामर्थ को विश्व के सामने बड़े गर्व के साथ हमने प्रस्तूत करना चाहिए इस बार भी भारत में जितने लोगों ने मतदान किया वो अनेक बड़े लोगतंत्रिक देशों की कूल आबादी से भी ज़्यादा है जम्मू कश्मीर के मतदाताओं ने इस चुनाव में रिकॉर्ड वोटिंग कर अभूत्पुर्व उत्सा दिखाया है और दुनिया भर में भारत को ब्रदाम करने वाली जो ताकत हैं उनको आइना दिखा दिया है मैं देश के हर मतदाता को जनता जनार्दन को विजय के इस पावन पर्वपर आदर पुर्वग नमन करता हूं मैं देश भर के सभी दलों सभी उमिद्वारों का भी अभिनंदन करता हूं सभी की सक्रिय भागिदारी के बिना लोग तंत्र की विराठ सपलता संभव नहीं थी भाजपा के एंडिये के हर कारकरता साथी को भी मैं रदय से धन्यवाद करता हूं साथ्यों इस चुनाव के इस जनादेश के कई पहलू है 1962 के बाद पहली बार कोई सरकार अपने दो कारकाल पूरे करने के बाद तीसरी बार वापस आई है राज्यों में जहां भी विदान सभा के चुनाव हुए वहां पर NDA को भव्यम विजय मिली है चाहे वो अरुनाचल प्रदेश हो आंदर प्रदेश हो उडिसा हो या फिर सिक्किम और इन राज्यों में कॉंग्रेस का सुप्रा साप हो गया है मेरे पाद दीट्रेल तो नहीं है लेकिन सायद उनको जमानत बचाना भी मुश्किल हो गया होगा भाजपा उडिसा में सरकार बनाने जा रही है और लोग सबाज चुनाओं में भी उडिसा ने बहतरीन प्रदर्शन किया है ये पहली बार होगा जब महा प्रभु जगनाती धर्ती पर बीजेपी का मुख्य मंत्री होगा बीजेपी ने केरला में भी सीड जीती है हमारे केरल के कारकरताओं ने बहुत बलिदान दिये है कई पीडियों से वो संगर्भ भी करते रहें जन सामान्य की सेवा भी करते रहें और पीडियों से मैं सालों से नहीं कह रहा हूँ पीडियों से जिस खशन का इंतजार किया वो आज सफलता को चूमने लगी है तेलंगना में हमारी संख्या दो गुणा हो गई है मद्दप्रदेश, गुजरात, छतिशगार, दिल्ली, उत्राखन, हिमाचल ऐसे कई राज्यों में हमारी पार्टी ने लगभग क्लीन स्विप किया है मैं इन सभी राज्यों और अरुनाचल प्रदेश, ओडिसा, आंध्र प्रदेश और सिक्किम बिदान सभा के मद्दाताओं का भी विशेश आभार व्यक्त करता हूं मैं इन राज्यों की जन्ता को भी स्वाद दिलाता हूं कि केंद्र सरकार आपके विकास के लिए कोई कोड कसर बाकी नहीं छोड़ेगी आंध्र प्रदेश में चंद्र बाबु नायडू जी के नित्रूत्म में एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है बिहार में नितिश बाबु के नित्रूत्म में भी एंडिये ने शांदार प्रदसन किया है साथियों दस वर्थ पहले देश ने बदलाव के लिए जनादेश दिया था तब देश ने हमें कि वो समय था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था देश निराशा की गर्त में डूप चुका था प्रेजाईल फायूद सब्दों से में नवाजा जाता था हर दिन अख़बारों की हेडलाइन गोटालों से भरी रहती थी देश की हुआ पुरी अपने भविश्य के सब्द में आसंकित हो गई थी ऐसे समय देश ने हमें निराशा के गहरे सागर से आशा के मोती निकालने का जिम्मा सौप था हम सभी ने पूरी मांदरी से प्रयास किया काम किया दोहजार उन्नीस में देश ने दोबारा प्रचंड जनादेश दिया इसके बाद NDA का दूसरा कारकाल विकास और विरासत की गारंटी बन गया दोजार चोबिस में इसी गारंटी के साथ हम जन जन का आशिरवाद लेने देश के कौने कौने में गए आज तीसरी बार जो आशिरवाद NDA